नमस्कार दोस्तों, कमिश्नर ऑफ लेबर New Delhi के ऑफिस से जारी की गई अधिसूचना दिनांक 20/4/2023 के अनुसार दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश वेजेस की वृद्धि की गई है, वृद्धि की घोषणा कर दी गई है। ये वृद्धि जो जुलाई से लेकर दिसंबर के आ, समय के बीच, दिसंबर 2022 के बीच में जो महंगाई दर जो बढ़ी है उसके हिसाब से न्यूनतम वेजेस तय किए गए हैं। तो दोस्तों बता दें कि जुलाई से और दिसंबर के बीच में जो Consumer prices index है वो तीन सौ अठहत्तर दशमलव पाँच सात छः रहा है, जिसमें कि बारह दशमलव आठ दो पर पॉइंट्स की वृद्धि हुई है। ये जो न्यूनतम वेजेस है ये 1 अप्रैल 2023 से लागू होंगे और इनमें क्या-क्या वेजेस, किस-किस स्किल्स के अनुसार क्या-क्या वेजेस रहेंगे, आइए इसके बारे में जानकारी लेते हैं। दोस्तों हर एक राज्य को अपने अपने क्षेत्र के न्यूनतम वेजेस तय करने के अधिकार है और सभी Minimum wages को ही Minimum wages में जो Consumer prices index और यानी महंगाई दर की जो बढ़ोतरी होती है उसी के हिसाब से ही वो वहाँ पे बढ़ोतरी करते हैं। तो बात करें यहाँ पे तो New Delhi में जो अनस्किल्ड जो कैटेगरी के जो वेजेज अब जो पहले थे सोलह हज़ार सात सौ बानवे रुपये, उनमें चार सौ बयालीस रुपये की वृद्धि होके और सत्रह हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये हो गए हैं, जिसमें कि छः सौ छः सौ तिरसठ रुपये प्रतिदिन की वेतन रहेगा। तो दोस्तों बता दें कि ये जो Minimum wages है, जो दिल्ली के Minimum wages है, पूरे भारतवर्ष में सबसे अधिक वेजेस दिल्ली के ही तय किए जाते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा महंगाई इसी एरिया में है और यहाँ की गवर्नमेंट यहाँ पे Consumer prices index के हिसाब से Minimum wages तय करती है। सेमी स्किल्ड में अट्ठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, जिसमें कि चार सौ चौरानवे रुपये की वृद्धि होकर अब अट्ठारह हज़ार नौ सौ तेरह तिरानवे रुपये हो गई है न्यूनतम वेज। और स्किल्ड कैटेगरी में जो पहले था वो बीस हज़ार तीन सौ सत्तावन रुपये Minimum wages थे, जिसमें पाँच सौ छिहत्तर पाँच सौ छियालीस रुपये की वृद्धि हुई है, जो कि अब बढ़कर बीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये हो गई है। और दैनिक भत्ते की बात करें तो आठ सौ चार रुपये होगा। इसी हिसाब से आ, कुछ एक और एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र है, जैसे नॉन नॉन मैट्रिकुलेट, तो इसमें पहले अट्ठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये महीने की वेजेस थे, वेतन था, अब जिसमें चार सौ चौरानवे रुपये की वृद्धि होकर अब यह अट्ठारह हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपये हो गया है।
Graduate matriculate but not graduate की जो कैटेगरी है उसमें अब Minimum wages हो गए हैं बीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये। और ग्रेजुएट एंड अबाउ के लिए Minimum wages जो पहले बाईस हज़ार एक सौ छियालीस रुपये थे उसमें पाँच सौ अट्ठानवे रुपये की वृद्धि होकर अब हो गए हैं बाईस हज़ार सात सौ चौवालीस रुपये, जो कि प्रतिदिन के हिसाब से आठ सौ पचहत्तर रुपये होंगे। तो ये जो Minimum wages है दोस्तों 1 अप्रैल 2023 से लागू हो जाएंगी। अलग अलग राज्यों की अलग अलग Minimum wages के बारे में हम वीडियो बनाते रहते हैं, देखते रहिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.